के करा के देली मैया अन धन लक्ष्मी हो के कर तुरेली गुमान ए मैया के कर तुरेली गुमान। निर्धन के देली मैया अन धन लक्ष्मी घमंडी के तुरेली गुमान ए मैया घमंडी के तुरेली गुमान। नमस्कार दोस्तों, मैं हूं ममता तिवारी और आप सभी का स्वागत करती हूं मेरे चैनल mamtas way में। कैसे हैं आप सब, तो ये बताने के लिए कमेंट बॉक्स में जय माता दी हमेशा की तरह ज़रूर लिखे। तो चलिए दोस्तों, आज के हम इस वीडियो में जानेंगे माता के तीसरे स्वरूप की पूजा विधि, कथा, मंत्र, भोग और फूल, हर चीज़ आज हम इस वीडियो में जानेंगे कि हमें कैसे क्या करनी है। तो आप बने रहिए मेरे साथ मेरे चैनल पर। अगर आपको मेरा वीडियो पसंद आता है तो प्लीज़ आप मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिएगा, बेल आइकन को प्रेस कर दीजिएगा, जिससे मेरे वीडियो के नए नोटिफिकेशन आप लोगों के पास सबसे पहले पहुंचे। तो चलिए शुरू करते हैं। तो सबसे पहले आपको बता दूं कि माता के तीसरे स्वरूप को हम चंद्रघंटा के नाम से जानते हैं। तीसरे स्वरूप की पूजा हम 28 सितंबर को करेंगे, दिन है बुधवार। तो बाकी सब बातें आगे करेंगे, सबसे पहले हम कथा सुन लेते हैं। पौराणिक कथाओं के अनुसार ऐसा माना जाता है कि देवी पार्वती के सुहागन अवतार को चंद्रघंटा के नाम से हम जानते हैं। भगवान शिव से विवाह के बाद देवी अपने ललाट पर आधा चंद्रमा धारण करने लगी, तभी से उनका नाम चंद्रघंटा पड़ा। पौराणिक मान्यताओं के अनुसार देवी दुर्गा ने असुरों के बढ़ते प्रभाव को खत्म करने के लिए चंद्रघंटा स्वरूप में अवतरण लिया था और असुरों और दानवों का उन्होंने संहार किया था। साथ में देवी देवताओं को उनके अत्याचारों से मुक्ति दिलाई थी, इसलिए इनका नाम चंद्रघंटा पड़ा था। तो ये एक छोटी सी कथा है माता के बारे में, तो ये भी हम जान लिए। तो चलिए अब पूजा विधि हम जानेंगे। तो सबसे पहले सभी को मालूम ही है, सूर्योदय से पूर्व उठ के घर द्वार की साफ सफाई कर लीजिए, बाहर भीतर अच्छे से। उसके बाद स्नान कर लीजिए। स्नान करने के बाद वस्त्र हमें उस दिन भूरे रंग की पहननी है, भूरा नहीं है तो लाल पीला में से कोई भी रंग आप पहन सकते हैं, लेकिन चंद्रघंटा माता की पूजा हमें भूरे रंग के वस्त्र पहनकर करनी है। वो सूट हो, साड़ी साड़ी हो, जो भी हो, आप आराम से कर सकते हैं। चंद्रघंटा माता की पूजा करने से ऐसा माना जाता है कि साधक के अंदर शक्ति आती है, वीरता आती है, निर्भयता आती है और डर जो है बहुत दूर चला जाता है हमसे और ख़त्म हो जाता है। तो इसलिए चंद्रघंटा माता की पूजा आप लोग जरूर कीजिएगा। सिंदूर लगानी है माता को। और जो ही मैं मैं अपने लास्ट वीडियो में बता चुकी हूँ कि प्रतिदिन गंगा जल का पहले मंदिर में छिड़काव कर लीजिए, भगवान लोगों को अच्छे से पोंछ लीजिए, साफ कर लीजिए। और जो ज, ज्वारे उगाई हैं उसके ऊपर भी पूजा कर दीजिएगा, फूल वगैरह चढ़ा दीजिएगा, सिंदूर लगा दीजिएगा। जो कलश रखी हैं उसकी भी पूजा प्रतिदिन करते हैं और माता की तो करते ही हैं। और माला फूल जो ही आपको चढ़ाना है माता को चढ़ा दीजिएगा। फूल में चमेली का फूल लेते हैं तो अगर मिले तो ज़रूर लीजिए, या आप गुलाब का भी फूल ले सकती हैं, जो गुड़हल का फूल, अड़हुल का फूल जिसको बोलते हैं वो भी ले सकती हैं। तो आप माता की इस प्रकार से पूजा अर्चना कीजिएगा। और भोग में हम क्या लगाएंगे, तो भोग में हम दूध लगा सकते हैं या दूध से बनी मिठाई घर में बनाती हैं तभी लगाइए, बाहर का मिठाई का कोई गारंटी नहीं है। बाहर से अगर मिठाई लाती हैं तो शुद्धता का कोई प्रमाण नहीं है, तो इसलिए अगर घर में कोई मिठाई बनाना चाहती है तो बनाकर लगाएं, नहीं तो दूध का भोग आप लोग लगा सकती हैं। आप लोग पूछते हैं दीदी हम लोग तुलसी पत्र डाल सकते हैं, तो जी डाल सकती हैं, तुलसी पत्र भी आप डालकर भोग लगा दीजिएगा। कच्चा दूध की गर्म दूध, तो देखिए कच्चा दूध और गर्म दूध का कोई नियम नहीं है, मतलब एकदम खौलता दूध मत लीजिएगा, गर्म भी रहेगा, ठंडा हो जाए वही दूध आपको लगानी है। और वस्त्र भूरा हो गया तो ये भी क्लियर हो गया। और उसके बाद से हम माता की आरती करेंगे। जय अम्बे गौरी आप कीजिए, या आप जो है अम्बे तू है जगदम्बे काली, जय अम्बे गौरी ही माता की आरती है, तो वही आप कीजिए। और उसके बाद से मंत्र क्या है, तो चलिए मंत्र भी जान लेते हैं। ऐसा मंत्र है कि सभी इसको पढ़ सकते हैं और बोल सकते हैं। ओम देवी चंद्रघंटाय नमः, ओम देवी चंद्रघंटाय नमः। आप मंत्र का आप जाप कर सकती हैं, 5 बार भी बोल सक बोल सकती हैं, 11 बार भी बोल सकती हैं और इस प्रकार से अपना पूजा संपन्न कीजिएगा। तो यही तक का था ये आज का हमारा वीडियो। आशा करती हूँ, उम्मीद करती हूँ कि इस वीडियो से मेरी बहनों को बहुत अधिक लाभ मिलेगा। फिर मिलती हूँ एक नए वीडियो के साथ, तब तक के लिए नमस्कार। स्वस्थ रहिए, सुरक्षित रहिए और जहाँ कहीं भी रहिए खूब खुश रहिए। जय माता रानी।